ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के निधन के बाद उनके बेटे प्रिंस चार्ल्स अब नए किंग बन गए हैं। अब उन्हें किंग चार्ल्स the third के नाम से जाना जाएगा। नए किंग के रूप में उन्हें क्या कहा जाएगा, यही नए चार्ल्स थर्ड का पहला फैसला है। परंपरा के मुताबिक वो अपने लिए चार नाम, चार्ल्स, फिलिप, आर्थर या जॉर्ज में से किसी एक को चुन सकते थे। उनकी पत्नी कैमिला को डचेस ऑफ कार्नवाल के नाम से जाना जाएगा। चार्ल्स the third को ताज कैसे सौंपा जाएगा, उसका प्रोसेस क्या होगा, चलिए इसे समझते हैं। महारानी के निधन के 24 घंटों के भीतर लंदन स्थित सेंट जेम्स पैलेस में एक सेरेमोनियल बॉडी के बीच चार्ल्स को आधिकारिक तौर पर राजा घोषित किया जाएगा। इस काउंसिल में वरिष्ठ सांसद, senior civil servants, Commonwealth high commissioner और लंदन के लॉर्ड मेयर शामिल होंगे। सामान्य तौर पर 700 से ज्यादा लोग इस कार्यक्रम में शामिल होते हैं, लेकिन इस बार इतनी संख्या की गुंजाइश नहीं दिख रही है क्योंकि शॉर्ट नोटिस पर कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। उन्नीस सौ बावन में जब एलिजाबेथ द्वितीय क्वीन बनी थी, तब करीब 200 लोग गवाह बने थे। पारंपरिक रूप से राजा इसमें शामिल नहीं होता है। इस कार्यक्रम में सबसे पहले प्रिवी काउंसिल के lord president Penny Mordaunt Elizabeth द्वितीय के निधन की घोषणा करेंगे। यह घोषणा ऊंची आवाज में होगी। इसके बाद कई प्रेयर्स होंगी। इसमें महारानी की उपलब्धियों को भी बताया जाएगा, साथ ही नए किंग की खूबियों को भी गिनाया जाएगा। इस घोषणा पत्र पर प्रधानमंत्री, कैंटरबरी के आर्क बिशप और लॉर्ड चांसलर सहित कई सीनियर ऑफिसर साइन करेंगे। इसी कार्यक्रम में यह भी तय किया जाएगा कि नए किंग के सत्ता संभालने के बाद क्या कुछ बदलाव किए जाएंगे। आमतौर पर एक दिन बाद असेशन काउंसिल की फिर से बैठक होती है। इसमें किंग भी शामिल होते हैं। इस दौरान कोई शाही शपथ ग्रहण कार्यक्रम नहीं होता है। हालांकि 18वीं शताब्दी से चली आ रही परंपरा के मुताबिक किंग चर्च ऑफ स्कॉटलैंड को संरक्षित करने की शपथ लेंगे। इसके बाद सेंट जेम्स पैलेस की बालकनी से एक सार्वजनिक घोषणा की जाएगी। एक अधिकारी जिसे गार्टर किंग ऑफ आर्म्स कहा जाता है, वो घोषणा करेगा कि Prince Charles the third Britain के नए किंग हैं। इसके बाद ब्रिटेन का राष्ट्रगान गाया जाएगा। उन्नीस सौ बावन के बाद पहली बार ऐसा होगा जब ब्रिटेन के राष्ट्रगान का शब्द होगा गॉड सेव द किंग. इससे पहले गॉड सेव द क्वीन था। इसके बाद हाइड पार्क, लंदन टावर और नौसैनिक जहाजों से तोपों की सलामी दी जाएगी। कोरोनेशन यानी ताजपोशी के लिए भी चार्ल्स को थोड़ा इंतजार करना पड़ सकता है क्योंकि इसकी तैयारियों में वक्त लगेगा। इससे पहले Queen Elizabeth को भी करीब 16 महीने इंतजार करना पड़ा था। फरवरी उन्नीस सौ बावन में उनके पिता का निधन हुआ, लेकिन जून उन्नीस सौ तिरपन में उनकी ताजपोशी हुई। ये एक सरकारी कार्यक्रम होता है और इसका खर्च भी सरकार को ही करना होता है। पिछले 900 सालों से कोरोनेशन वेस्टमिंस्टर एबे में किया जा रहा है। विलियम द कॉन्करर पहले सम्राट थे जिन्हें ये ताज पहनाया गया था। चार्ल्स चालीसवें सम्राट होंगे। इस दौरान कैंटरबरी के आर्क बिशप सेंट एडवर्ड्स के क्राउन को चार्ल्स के सिर पर रखेंगे, जो सोने का बना हुआ मुकुट होता है। इसका वजन करीब दो दशमलव दो तीन किलो होता है। ये लंदन टावर में क्राउन ज्वेल्स का एक केंद्र बिंदु है। कोरोनेशन के वक्त ही इसे किंग को पहनाया जाता है।